हेलो फ्रेंड्स, 26/11/2008 को मुंबई पे हमला होता है, पाकिस्तान की तरफ से आतंकवादी हमला होता है मुंबई पे। और इस साल 7 अक्टूबर को हमास अटैक करता है ISRAEL पे। लोग कहीं ना कहीं ये हमले लोग, लोगों को लग रहा है कि ये हमले दोनों सेम ही हैं, एक तरीके के हैं। लेकिन अगर हम देखें कि इंडिया का जो रिस्पॉन्स था वो कहीं बेहतर था। इंडिया ने कहीं बेहतर टैकल किया था उस हमले को। कैसे? इंडिया ने हार्ड पावर और सॉफ्ट पावर दोनों का यूज़ किया। जितने टेररिस्ट आए थे वो सारे मारे गए यहाँ पे। अजमल कसाब को अटैक, को अरेस्ट किया गया। उसके बाद क्योंकि एक दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी कहलाती है इंडिया, तो आर्टिकल 21 और 22 में जो, जो लीगल एड की बात की जाती है उसके थ्रू एक काउंसिल उसको प्रोवाइड कराया गया। अजमल कसाब को मुकदमा चलता है प्रॉपर, उसके बाद उसको फांसी की सज़ा होती है। इस दौरान पाकिस्तान को नेकेड किया इंडिया ने दुनिया के सामने, और यूएन में 5 में से 4 मेंबर्स ने इस बात को एक क्रिटिसाइज किया पाकिस्तान को इस अटैक के को लेके, और इवन यूएसए ने भी एक्सेप्ट किया, अमेरिका ने इस बात को एक्सेप्ट किया कि पाकिस्तान टेररिज्म को एक्सपोर्ट करता है। यहीं पे अगर हम देखते हैं कि ISRAEL का क्या रिस्पॉन्स रहा, ISRAEL ने सिर्फ हार्ड पावर का सपोर्ट लिया। 7 अक्टूबर को अटैक होता है, हमास अटैक करता है ISRAEL पे। सारे सेंटिमेंट्स जो हैं वो सारे सेंटिमेंट्स जो हैं वो ISRAEL के साथ थे दुनिया के। लेकिन ISRAEL ने हमास पे अटैक कर, हमास से बदला लेने के, के लिए उसने इनोसेंट पैलेस्टीनियंस पे अटैक किया, वाटर सप्लाई रोक दी, इलेक्ट्रिसिटी रोक दी, हॉस्पिटल्स पे अटैक किए। तो आज की डेट में, आज की डेट में लोगों के सेंटिमेंट पैलेस्टाइन के साथ हैं। और आप देखें कि कहीं ना कहीं यहाँ, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं अगर सॉफ्ट पावर का भी यूज़ किया होता तो वो बेहतर होता। आज हिजबुल्लाह और हमास का भी जो, जो अपनी वो थी वो कहीं कहीं ज़्यादा संगठित दिख रहे हैं ये लोग। तो यहाँ पर एक तरीके से ISRAEL का जो रिस्पॉन्स है वो आप हार्ड पावर के उसमें तो कहेंगे कि हाँ सक्सेसफुल है, लेकिन सॉफ्ट पावर में वो फेल हो गया।